हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है। आप देख रहे हैं study three Y YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को हम बताने जा रहे हैं कि Aadhaar Card के माध्यम से किसी भी बैंक का बैलेंस इंक्वायरी कैसे करेंगे दोस्तों, अब बिना अंगूठे के। दोस्तों कैसे करना है मैं इस वीडियो में डिटेल बाय डिटेल बताऊंगा, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों लाइक करके मुझे सपोर्ट जरूर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से बता दें कि एक वेबसाइट है, इसको ओपन कर लेना है और इस वेबसाइट का नाम मैं वीडियो को लास्ट में बताऊंगा, इसके साथ में एक कॉन्टैक्ट नंबर भी दोस्तों दूंगा, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जब इस वेबसाइट को ओपन कीजिएगा दोस्तों तो इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन है ए पी एस का, ठीक है, इस पर आपको क्या करना है कि क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट में यहाँ पर दोस्तों क्या करना है कि अपना आधार नंबर इंटर कर देना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर आधार नंबर इंटर कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर इंटर करना है, कोई भी मोबाइल नंबर दोस्तों यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर नाम डाल देना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर नाम डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ से बैंक को सिलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे मैं बैंक को सिलेक्ट कर दिया। एक बात की ध्यान देना है दोस्तों कि जो आधार नंबर है आपका बैंक से लिंक होना चाहिए और मोबाइल नंबर है ज़रूरी नहीं है कि आपका बैंक से लिंक हो, ठीक है। अब दोस्तों यह क्या करना है कि यहाँ पर एक ऑप्शन है सबमिट का, ठीक है, सबमिट पर आपको क्लिक करना है। जब आप सबमिट पर क्लिक कीजिएगा तो प्लीज़ वेट करने के लिए यहाँ पर बोलेगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं रिफ्रेश हो रहा है। रिफ्रेश होने के बाद आपके सामने दोस्तों आपकी खाते में जितना भी बैलेंस है वो शो कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस खाते में टोटल बैलेंस है दोस्तों एक सौ तीन रुपया है। यहाँ पर आपको बैलेंस दिखा दिया गया। दोस्तों इस वेबसाइट का जो नाम है एरिया पी पे है, ठीक है। इसका एप्लीकेशन जो प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। अगर कोई भी व्यक्ति का जो बैलेंस इंक्वायरी करने में कोई प्रॉब्लम आता है, दिक्कत आता है, तो कमेंट करके आप बताइएगा, साथ में अपना कॉन्टैक्ट नंबर दीजिएगा ताकि मैं आप सभी को हेल्प कर सकूं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूं दोस्तों। और एक बात के ध्यान देना है कि अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा। चलिए मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।